मैं राधा आज आप सभी के साथ पाँच मिनट में बनने वाले सूजी से बहुत ही Tasty नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। दोस्तों, आज वाला नाश्ता आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बनाने में भी बहुत ज़्यादा इजी है तो आप इस नाश्ते को ट्राई ज़रूर करें। और हाँ आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना है। और साथ में आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें यदि चैनल पर नए आए हो तो।
नाश्ता बनाने के लिए मैंने क्या किया, एक कटोरी सूजी को पहले से ही छान के ले लिया कटोरे के अंदर। अब आपको इसके अंदर क्या करना है, दो चम्मच दही डाल देना है। दही यहाँ पर खट्टा नहीं लें। अच्छा दही नहीं हो ना तो फिर आप नींबू का रस निचोड़ दें, आधे नींबू का, तब भी यहाँ काम चल जाएगा। तो दही डाल के अच्छे से सूजी में पहले मिक्स कर देंगे, एकदम गाढ़ा दही है इसीलिए। और हाँ छाछ भी ले सकते हो आप दो चम्मच। खट्टा नहीं लेना है, जो भी लो आप। अब आपको क्या करना है, इसमें एक कप से थोड़ा सा कम पानी डालना है, क्योंकि हमने है ना दही भी लिया है कुछ इसीलिए, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से एकदम बढ़िया गाढ़ा सा घोल हमारा सूजी का बन के तैयार हो जाएगा। जितनी सूजी लोगे आप, उतने ही आपको यहाँ पानी डालना होगा। तो बस इस तरीके से अब आप सोच रहे होंगे इसमें गुटले से नज़र आ रहे हैं तो वो गाढ़ा दही था उसके ही। तो इसमें सूजी में कोई गुटले पड़ते ही नहीं है तो बस ये दही के गुटले हैं। तो अच्छे से मैं चम्मच की मदद से मिलाती हूँ, इस तरीके से इनको फोड़ दे रही हूँ। और है ना थोड़ी सी देर इनको हम ढककर रख देंगे, जिससे दही और सूजी हमारे दोनों अच्छे से आपस में मिल जाएँगे। और दूसरे नंबर सूजी के दाने एक एक अच्छे से फूल जाएँगे और जो गुटले से थे ना वो भी ख़त्म हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैं देख रही हूँ काफ़ी गाढ़ी हो गई है सूजी, जैसे कि हमें घोल चाहिए। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, एक छोटे साइज़ की प्याज लेना है, उसको बारीक कट ना करें, लंबाई लंबाई कट करते हुए डाल दें। साथ में मैंने दो हरी मिर्च ले ली, एक टमाटर ले लिया और सबको थोड़ा मोटा मोटा कट किया है, बिल्कुल बारीक यहाँ आपको सब्जियों को नहीं काटना है। वो मैंने फूल गोभी ले ली, फूल गोभी इन दिनों आ रही है तो वो डाल दी मैंने, आपके पास हो तो डाल देना, नहीं तो रहने देना। अच्छा उबला हुआ आलू हो तो उसको भी आप ग्रेट करके यहाँ डाल सकती हो। हरे धनिया की पत्ती डाल दी और अच्छे से मिक्स कर देंगे तो कुछ इस तरीके से आपका एकदम बढ़िया गाढ़ा सा घोल बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर ना हमने टमाटर भी डाला है तो वहाँ पर दही आप बिल्कुल खट्टा ना लें, वरना खट्टा खट्टा नाश्ता हो जाएगा ज़्यादा, या फिर दही खट्टा हो तो फिर टमाटर रहने दें। बाकी इस नाश्ते में टमाटर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। घोल बनने के बाद अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे तो उसके लिए मैंने थोड़ी सी यहाँ कुटी हुई काली मिर्च ली है, कुटी हुई नहीं, काली मिर्च का पाउडर लिया है और कुटी हुई लाल मिर्च ली है। आप है ना इस जगह लाल मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हो, या फिर आ, मतलब कुटी हुई लाल मिर्च ले ले आपके पास हो तो। और साथ में हमने इसमें चाट मसाला डाला और टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको दोस्तों यहाँ पर नमक डालना है। चाट मसाला डालने से नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट हो जाता है तो थोड़ा सा डाल दिया, नहीं हो तो फिर थोड़ा सा इसकी जगह आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, और नहीं डालो तो थोड़ा सा गर्म मसाला डाल देना, तो इससे थोड़ा अच्छा टेस्ट हो जाता है हमारे नाश्ते में। और अब मैं यहाँ पर सभी मसालों को अच्छे से इसके अंदर मिला दे रही हूँ। तो कुछ इस तरीके से इसमें दो चार मसाले जाते हैं और एकदम Tasty नाश्ता आपका बन जाता है। तो यहाँ पर कम तेल का नाश्ता बने उसके लिए मैंने अप्पे मेकर ले लिया है, इसमें बहुत ही कम तेल लगता है। पर आप जब भी इस नाश्ते को बनाओ ना तो बस ये तीन खंचे जो हैं इसके, इसी में तेल डालें और अच्छे से इनको सेक लें, क्योंकि जो हम सभी में भरते भी हैं ना इसको, मतलब अप्पे का शेप दे रहे हैं नाश्ते को, तो यहाँ पर है ना क्या होगा, मतलब सिकते तीन ही हैं, बाकी है ना इसी में बीच में ला ला के हमें सेकने पड़ते हैं। तो यहाँ पर आप मैं क्या कर रही हूँ, एक चम्मच की मदद से इसको अच्छे से फिल कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर है ना आपको कुछ भी इसमें मीठा सोडा वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही नाश्ता बहुत हल्का बनेगा दही और सूजी की वजह से। तो यहाँ पर इस तरीके से अच्छे से फील कर लें, थोड़ा थोड़ा सा खाली रखें क्योंकि थोड़ा सा फूलेगा भी।
तो अप्पे मेकर में कम तेल लगता है और एकदम Tasty नाश्ता आपका बनकर तैयार हो जाता है। दोस्तों, रेसिपी आपको अच्छी लगे, मेरी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना भी आप प्लीज़ ना भूलें। आप सभी सपोर्ट करें, आप सभी पहले सपोर्ट कर रहे थे वैसे ही सपोर्ट करें। इन दिनों आप वीडियोस को देखते ही नहीं हो, स्किप कर करके देखते हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखा करें और सपोर्ट करें। तो यहाँ पर मैंने इसको ढक दिया और अच्छे से सिकने देंगे दो ढाई मिनट के लगभग। उसके बाद आप देखोगे ना तो बिल्कुल भी घोल चिपचिपा सा नहीं होगा, हाथों से चिपकेगा नहीं। तब आपको थोड़ा थोड़ा ऑयल और लगा देना है इनके ऊपर, क्योंकि इसको हम पलटेंगे तो ये अच्छे से दूसरी साइड से भी सिक जाएँगे। तो एक साइड से थोड़े से सिक गए और अलटते पलटते हुए इनको कुरकुरे कर लेना। तो एकदम अप्पे मेकर में एकदम बढ़िया नाश्ता बनता है और ज़्यादा पीस एक ही बार में बन के तैयार हो जाते हैं। सबसे बड़ी बात कम तेल का भी बनता है। अच्छा आप मेरी वीडियो कहाँ से देखते हो? किसी ज़िले से देखते हो, कौन से शहर से देखते हो? प्लीज़ कमेंट में लिख के बताया करें। आप सभी बताओगे तो मुझे अंदाज़ा हो जाएगा मेरी वीडियो कहाँ कहाँ पर देखी जा रही और काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। तो प्लीज़ सपोर्ट करें और कमेंट में लिख के बताने से मुझे बहुत अच्छा लगता है, आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो। तो यहाँ पर मैंने इन सभी को पलट दिया है और वापस से हम डेढ़ दो मिनट के लगभग टाइम और लेंगे और इनको दूसरी साइड से सेकेंगे। और मैंने जैसे बताया, देखा तीन पीस तो एकदम लाल लाल से हो गए हैं, बाकी बिल्कुल वाइट के वाइट निकले हैं तो इनको भी हम इस तरीके से सेकेंगे। और है ना, ये इनको अलटते पलटते सेकना है, ऐसा नहीं कि एक बार हम पलट देंगे तो ये अच्छे से सीख जाएँगे, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमने ये अप्पे नहीं बनाए हैं जो इनको नरम रखेंगे, इनको हम कुरकुरा बना रहे हैं, बस फ़र्क इतना है, इनको हम ज़्यादा तेल में नहीं बनाना चाह रहे हैं। और एकदम बढ़िया Tasty नाश्ता आपका यहाँ पर बनकर तैयार हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से बन गया है, पर अभी ये पूरी तरीके से नहीं है, क्योंकि इसमें अभी हम बहुत अच्छा टेस्ट देंगे, एकदम अलग ही टेस्ट हो जाएगा इस पूरे ही नाश्ते का। तो मैंने जैसा कि बोला ये अप्पे नहीं है, एकदम अलग ही तरीके का नाश्ता है, आप ट्राई करें। अब मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ना मस्टर्ड ऑयल लिया, मस्टर्ड ऑयल ही लिया आप, और अच्छे से बिल्कुल धुआँ आने तक गर्म कर लें और उसके बाद इसमें काली वाली सरसों डाल दें, इसको इसमें अच्छे से तड़कने दें। साथ में आपके पास कड़ी पत्ता हो तो वो ज़रूर डालें आप, सफ़ेद तिल डालें, सफ़ेद तिल से भी हमारा नाश्ता बहुत अच्छा Tasty हो जाता है। और डेसिकेटेड कोकोनट ले लें, जब ये तीनों ही चीज़ अच्छे से चटक जाएँ, बिल्कुल धीमी आंच पे आपको ये सारी चीज़ें डालनी है। और पहले आप अप्पे को डालें, उसके बाद इसमें डेसिकेटेड कोकोनट डाल दें, इससे फ्लेवर अच्छा हो जाता है, एकदम कुरकुरे कुरकुरे हो जाते हैं। कड़ी पत्ता हो तो डालें ज़रूर, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, नहीं तो हरी धनिया की पत्ती डाल दें। अब मैंने एक टेबल स्पून यहाँ पर वही डेसिकेटेड कोकोनट नारियल का बुरादा लिया है मतलब, और अच्छे से इस तरीके से इसको टोस्ट कर लेंगे तो बिल्कुल भी भूनेंगे नहीं, बस थोड़ा सा इनको अच्छे से सेक लेंगे एक डेढ़ मिनट, और एकदम Tasty नाश्ता सूजी का हमारा इंस्टेंट वाला बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप भी अपने घर में बनाएं। मैंने यहाँ पर इनको क्या किया, थोड़ा सा एक सजा दिया था, तो टमाटो केचप और करी पत्ते से इस तरीके से गार्निशिंग कर दी नाश्ते की, क्योंकि चीज़ें दिखने में भी अच्छी होनी चाहिए तो खाने वाले का मन कर जाता बिना खाए भी, मतलब पेट भर रहा हो फिर भी खाने का मन कर जाएगा। तो एकदम Tasty नाश्ता बनके तैयार है। रेसिपी पसंद आई तो सपोर्ट करना ना भूलें। कल फिर मिलेंगे, बाय।